उत्री इसराइल हिजबुला के हमलों से वीरान हो चुका है। क्योंकि उत्री इसराइल के बॉर्डर इलाकों में हिजबुला लगातार भीशन हमले कर रहा है। और ये रॉकेट दूर बनी आईडियफ की पोस्ट पर जाकर गिरते हैं। इसी बीच एक रॉकेट आईडियफ के एक सैनने टावर पर जाटकराता है। इसके बाद रात के अंधेरे में हिजबुला के लड़ा के ताबर तोड तरीके से रॉकेट फायर करते हुए नजर आ रही हैं। इसके बाही हैं। बड़ी बात यह है कि नियोट मौर्दिचाय सेटलमेंट किरियत शमोना के दक्षिन पूर मिस्थित है जो उत्री अलजलील का हिस्सा है और यह इलाका लेबनान बॉर्डर से करीब 6 किलोमीटर की दूरी पर है आपको बता दें कि हिजगुला ने जाउरा इलाके में भी कई राउंस कत्यूशार रॉकेट दागे हैं इसके साथ ही मर्ज, सुमाका और रासरलीन इलाकों पर रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट फायर किये गए हैं यहां तक कि हनीता सेन ने चौकी पर भी हिजगुला ने गोला बारूत दागा है वहाई इसराइली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हिजगुला ने इसराइल पर 100 से ज्यादा रॉकेट दागे हैं इसको लेकर किरियच शमोना के मेयर ने चैनल 13 से कीमों को रवाना किया गया इसराइली मीडिया के मताबिक यह आग सेटलमेंट्स और खेती वाली जमीन पर फैल गई थी इसराइली मीडिया का कहना है कि अकेले 65 रॉकेट्स गलीली पैनहंदेल इलाके पर दागे गए थे जबकि कुछ रॉकेट्स खुले इलाके में आकर गिरे थे जिससे आग लगने की घटनाए हुई है आईडियाफ के मताबिक एक प्रोजेक्टाइल शतूला के बॉर्डर के पास और पांच रॉकेट्स पस्चिमी वेस्टन गलीली के जारीद में फायर किये गए थे और इसके बाद शाम को एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल किरियत शमोना इलाके में दागी गई जबकि तीस रॉकेट गलीली पनंदेल पर फायर किये गए हाला कि आईडियाफ का कहना है कि हिजगुला के हमलों से कोई नुकसान नहीं हुआ है और इन हमलों के बीच आईडियाफ ने हिजगुला के हमलों पर पलटवार भी किया है आईडियाफ के मताबिक इसराइल के लड़ाकु जेट्स ने दक्षनी लिबनान के कोनीन और काबरिका में बने लॉंचर्स को एर स्ट्राइक में उड़ा दिया आईडियाफ ने इसका वीडियो भी जारी किया है आपको बता दे कि जिस वक्त हिजगुला उत्री इसराइल को दहला रहा था उसी दोरान इराक से एक ड्रोन इसराइल की तरफ फायर किया गया था जिसे आईडियाफ ने मार गिराने का दावा किया है इस हमले को लेकर IDF का कहना है कि पूरवी दिशा से एक ड्रोन इसराइल की तरफ बढ़ रहा था जिसे इसराइली एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया है ये ड्रोन इसराइल के एर स्पेस में खुश नहीं पाया था आपको बता दे कि इरान समर्थित इराकी मिलीशिया ने इस ड्रोन हमले की जिम्मेदारी ली है और इससे पहले भी इराकी प्रतिरोधी समू इसराइल पर दर्जनो ड्रोन हमले कर चुका है